नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज के इस क्लास में हम चर्चा करेंगे वर्ग पाँच के गणित के पाठ मापन यानी मेजरमेंट, और इसके अंतर्गत मीटर को किलोमीटर में बदलना यानी कन्वर्टिंग मीटर इनटू किलोमीटर, ये आज हम चर्चा करेंगे। इस चर्चा से पूर्व जो पहले के आ, क्लास में हमने पढ़ा है उसे पहले रिकैप करते हैं। एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर, एक किलोमीटर बराबर 1000 मीटर, अर्थात 1000 मीटर बराबर एक किलोमीटर। चर्चा की शुरुआत हम एक उदाहरण से करते हैं। 2115 मीटर, इसे हमें बदलना है किलोमीटर में, तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, 2000 जोड़ 115 मीटर, ये भी मीटर, ये भी मीटर। हम आ, हमने अभी देखा था कि 1000 मीटर बराबर एक किलोमीटर, तो 2000 मीटर बराबर कितने किलोमीटर? आ, या इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, दो गुने एक हजार प्लस एक सौ पंद्रह, और ये एक हजार क्या था, एक हजार मीटर बराबर एक किलोमीटर, तो ये हो गया दो किलोमीटर प्लस एक सौ पंद्रह मीटर, अर्थात दो किलोमीटर एक सौ पंद्रह मीटर। इसे एक और उदाहरण की सहायता से स्पष्ट करने की कोशिश करते हैं। 1345 मीटर, इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, 1000 मीटर जोड़ 345 मीटर, और 1000 मीटर बराबर कितने किलोमीटर हुए, एक किलोमीटर, तो ये एक किलोमीटर प्लस 345 मीटर, तो ये हो गया हमारा एक किलोमीटर 345 मीटर।
अब हम मीटर सेंटीमीटर का जोड़ कैसे किया जाए ये सीखते हैं। तो इसे भी हम एक उदाहरण की सहायता से स्पष्ट करते हैं। यह हमारा पहला प्रश्न है, 18 मीटर 35 सेंटीमीटर को जोड़ना है 13 मीटर 40 सेंटीमीटर से। तो जिस तरह से साधारण जोड़ते हैं उसी तरह से जोड़ेंगे। पांच और शून्य पांच, तीन और चार सात, और इधर आठ और तीन ग्यारह का एक, हाथ में रहा एक, एक और एक दो और एक तीन। तो ये हो गए हमारे 31 मीटर 75 सेंटी। अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, 15 मीटर 75 सेंटीमीटर जोड़ 43 मीटर 45 सेंटीमीटर। तो इसे जो जोड़ते हैं, पांच और पांच दस का शून्य, हाथ में रहा एक, सात और चार ग्यारह और एक बारह, यानी हो गया 120 सेंटीमीटर। लेकिन 100 सेंटीमीटर बराबर होता है एक मीटर, तो ये 120 सेंटीमीटर बराबर हो जाएंगे 100 सेंटीमीटर जोड़ 20 सेंटीमीटर, अर्थात ये 100 सेंटीमीटर मतलब एक मीटर प्लस 20 सेंटीमीटर, ये हो गया एक मीटर 20 सेंटीमीटर। तो यहां हम सेंटीमीटर के नीचे हमारा तो 20 ही सेंटीमीटर रहेगा, तो ये जो एक मीटर है वो इस मीटर वाले में जुड़ जाएगा। तो हम इस एक मीटर को हम इधर ले आते हैं मीटर वाले में, तो हो गया ये हमारा पांच और तीन आठ, और इधर से एक मीटर लाए थे आठ और एक नौ, और इधर हो गया एक और चार पांच, तो ये हमारा हो गया उनसठ मीटर बीस सेंटीमीटर। आइए अब हम लोग मीटर सेंटीमीटर का घटाव किस तरह किया जाता है इसे सीखते हैं। तो इससे भी हम उदाहरण की सहायता से ही सीखते हैं। पहला हमारा प्रश्न है, 27 मीटर पैंसठ सेंटीमीटर से घटाना है 21 मीटर 40 सेंटीमीटर। तो आइए घटाते हैं। पांच से शून्य गया यहां पांच, छह से चार गया दो, और यहां सात से एक छह और दो से दो शून्य। तो ये हमारा आंसर आ गया छह मीटर पच्चीस सेंटीमीटर। अब एक और उदाहरण देखते हैं। 18 मीटर 35 सेंटीमीटर से घटाना है 13 मीटर 40 सेंटीमीटर। लेकिन यहां एक समस्या आ रही है। समस्या क्या है? ये 35 छोटा है, 40 बड़ा है, तो छोटे से बड़े को तो घटाना संभव नहीं है। तो क्या करेंगे हम? करते हैं 18 मीटर 35 सेंटीमीटर, आ, इसको 18 को हम तोड़ देते हैं, 17 मीटर जोड़ 1 मीटर और ये हो गया जोड़ 35 सेंटीमीटर। तो यहां हो गया 17 मीटर और 1 मीटर के जगह हम लिखते हैं 100 सेंटीमीटर जोड़ 35 सेंटीमीटर। तो ये हो गया हमारा 17 मीटर जोड़ 135 सेंटीमीटर। तो यहां अगर हम इसको यहां देखते हैं तो ये हो जा रहा है हमारा 17 मीटर और 135 सेंटीमीटर। तो 135 से 40 तो घटाया जा सकता है ना, तो हम इसे 135 मानते हुए घटाते हैं। 5 से 0 5 और 13 से 4 9। ये समझने के लिए सिर्फ लिखे थे, ये हटा देते हैं। तो इस 18 से 1 मीटर तो हम यहां लेकर आ गए थे जो सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो गया था, तो यहां बच गया क्या, 7 या 17 मीटर। तो 17 से 13 घटाएंगे तो क्या आएगा, 4। तो हमारा यहां आ गया 4 मीटर पंचानवे सेंटीमीटर। आशा है कि ये किस तरह से हमने मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो इस तरह से हम लोग मीटर सेंटीमीटर का घटाव करते हैं। अब हम लोग किलोमीटर और मीटर का घटाव सीखेंगे। तो पहला उदाहरण जो हम ले रहे हैं यह है 8 किलोमीटर 320 मीटर से घटाना है 5 किलोमीटर 210 मीटर को। तो आइए घटाते हैं। शून्य से शून्य हो गया शून्य, दो से एक हो गया एक, तीन से दो हो गया एक और आठ से पांच तीन। तो ये हमारा आ गया तीन किलोमीटर 110 मीटर। एक और उदाहरण देखते हैं।
ये पांच किलोमीटर 650 मीटर से घटाना है चार किलोमीटर 750 मीटर। लेकिन हम यहां देख रहे हैं एक समस्या है हमारे पास, ये ऊपर वाला छोटा है और ये बड़ा है। तो क्या करेंगे हम, आइए देखते हैं क्या करेंगे। ये है हमारा पांच किलोमीटर और 650 मीटर। इसे हम लिख सकते हैं पांच किलोमीटर को चार किलोमीटर जोड़ एक किलोमीटर, ये लिखा जा सकता है, जोड़ 650 मीटर। तो ये हो जाएगा चार किलोमीटर और एक किलोमीटर की जगह हम लिखते हैं एक हजार मीटर जोड़ 650 मीटर। तो ये हो गया चार किलोमीटर और एक हजार और 650, तो कितना हो गया 1650 मीटर। तो अब यहां पर क्या हो जाएगा 1650, हम यहां से एक किलोमीटर पांच से हटा के हम यहां ले आए, है ना, तो यहां रह जाएगा कितना चार किलोमीटर और ये हो जाएगा 1650 मीटर। तो 1650 से 750 तो घटाया जा सकता है, तो इसे हम 16 कर देते हैं अभी समझने के लिए। तो ये शून्य से शून्य हो गया शून्य, पांच से पांच हो गया शून्य और 16 से सात हो गया नौ, ये हटा दे रहे हैं। अब पांच से हमने इसे तोड़ दिया था ना, एक पांच चार किलोमीटर और एक किलोमीटर, तो एक किलोमीटर इधर आ गया था, तो ये बच गया कितना गया चार किलोमीटर बच गया, तो चार से चार शून्य, तो ये हमारा आ गया सिर्फ 900 मीटर। तो किलोमीटर और मीटर का घटाव हम लोग इस तरह से करते हैं। तो आ, आप जो और भी प्रश्न दिए हुए हैं इन्हें आप स्वयं से बनाएं। अब एक इबारती प्रश्न अर्थात वर्ड प्रॉब्लम लेते हैं। बिजली के तार का दो बंडल है जिसमें क्रमशः 75 मीटर 40 सेंटीमीटर तथा बिरासी मीटर छियासठ सेंटीमीटर तार है। दोनों बंडल में कुल कितना बिजली का तार है? दोनों बंडल का तार पूछा जा रहा है, अर्थात हमें दोनों बंडल में जो तार की लंबाई है इसे क्या करना है, जोड़ना है। तो आइए इसे करते हैं। पहले बंडल के तार। तो ये है हमारा 75 मीटर जोड़ 40, पचहत्तर मीटर 40 सेंटीमीटर। इसे हम ऊपर लिख देते हैं मीटर सेंटीमीटर को। और दूसरे बंडल के तार बराबर ये है बिरासी मीटर और ये छियासठ सेंटीमीटर। तो ये कुल तार। आइए जोड़ते हैं इसे, ये हमें जोड़ना होगा। शून्य और छह छह, चार और छह दस। तो अभी पहले हमने सीखा था कि ये 106 सेंटीमीटर है, अर्थात 106 सेंटीमीटर का अर्थ हो गया 100 सेंटीमीटर जो जोड़ 6 सेंटीमीटर, और 100 सेंटीमीटर बराबर होता है एक मीटर। तो ये एक मीटर हम इधर ले के आते हैं मीटर के नीचे, तो यहाँ हमारा बच गया 6 सेंटीमीटर और ये एक मीटर इधर आ गया। तो पांच और दो सात, और इधर से एक आया तो ये हो गया आठ, और सात और आठ ये पंद्रह। तो ये हमारा हो गया एक सौ अंठावन मीटर छह सेंटीमीटर। आज की इस कक्षा में हमने चर्चा किया मीटर सेंटीमीटर का जोड़, मीटर सेंटीमीटर का घटाव, किलोमीटर मीटर का जोड़ और किलोमीटर मीटर का घटाव। आशा है कि ये सारे टॉपिक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए। अब जो थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होगा वो जब आप अभ्यास के प्रश्नों को बनाएंगे तो वो भी दूर हो जाएगा। तो आपके अभ्यास पुस्तक के अभ्यास में जो भी प्रश्न दिए हुए हैं उन सारे प्रश्नों को आप हल करें। धन्यवाद।